नमस्कार दोस्तों, WAYONE WITH HARIOM में आपका हार्दिक स्वागत एवं नंदन। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय के जो परीक्षा का स्वरूप है वो बदलने जा रहा है। आपको अपनी पढ़ाई नए ढंग से करना होगा। ऐसा इलाहाबाद विश्वविद्यालय क्यों कर रहा है, इस बात को भी समझना होगा, क्योंकि इलाहाबाद विश्वविद्यालय को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करवाते हुए ज़्यादा शिफ्ट में परीक्षा लेना है। तो एक काम तो ये इलाहाबाद विश्वविद्यालय करेंगे, जहाँ तक मुझे लग रहा है वो ये कह रहे हैं कि जो समय तीन घंटे में जो परीक्षा होती है उसको घटा करके डेढ़ या दो घंटे करेंगे। अब ऐसा करने के लिए इनको प्रश्नों की संख्या एक तो कम करनी पड़ेगी, प्रश्नों की संख्या कम किया जाए और प्रश्न के प्रारूप को बदला जाए। जैसे प्रश्न के प्रारूप बदलने का मतलब ये है कि जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होते थे अब उसको क्या कर दिया जाएगा, ऑब्जेक्टिव में बदल दिया जाएगा। बहुविकल्पी प्रश्न उसके जगह लाए जा सकते हैं, तो जिससे परीक्षा कई शिफ्ट में करवाई जा सके और कम विद्यार्थियों को एक साथ दूरी पर बैठाया जा सके और परीक्षा का जल्दी परिणाम भी सामने आ सके। इन तमाम बिंदुओं को लेकर के इलाहाबाद विश्वविद्यालय विचार विमर्श कर रहा है। सोमवार तक इसको बिल्कुल कंफर्म कर दिया जाएगा, ठीक है, जिससे कि बच्चे अपने पढ़ाई को नए रूप को भी दे सके। ठीक है, देख लीजिए अब इसके बारे में पूरे सूचना है मेरे पास। ये देखिए, <clears throat> देखिए लिखा हुआ है, इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय स्नातक स्तर की परीक्षा का पूरा स्वरूप बदलने की तैयारी में जुटा है। इससे नया शैक्षणिक सत्र भी प्रभावित होने से बचाया जा सकेगा। अब सोमवार को परीक्षा समिति की बैठक में फैसला लिया जाएगा। जल्द ही वार्षिक परीक्षा का नया शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, दरअसल इलाहाबाद विश्वविद्यालय का नया शैक्षणिक सत्र प्रभावित होने से बचाने में केवल परीक्षा विभाग की अहम भूमिका है। यदि परीक्षा जल्द करा ली जाएगी तो परिणाम जारी कर नया सत्र शुरू कर किया जा सकेगा। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के चेयरमैन रजनीश जैन की गठित कमेटी ने रिपोर्ट सौंप दी है, जिसमें कमेटी के सदस्यों से सुझाव दिया है कि विश्वविद्यालय को परीक्षा का स्वरूप बदलना होगा। इसके तहत परीक्षा की अवधि तीन की जगह दो घंटे करने, प्रश्न पत्रों में सवालों की संख्या कम करने, बहुविकल्पी प्रश्नों पर अधिक जोर देने की तैयारी चल रही है। फिजिकल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखते हुए परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ाकर दो के स्थान पर तीन पालियों की परीक्षा कराई जाएगी, जिससे कम वक्त और शांतिपूर्ण ढंग से परीक्षा संपन्न हो सकेगी। परीक्षा की तैयारी के लिए ऑनलाइन कक्षाओं के संचालन पर विशेष जोर दिया जाएगा। ये देखिए, ये पूरी बातें थी।
जिसमें कहा गया, और ये देखिए ये लिखा गया कि यूजीसी की कमेटी की रिपोर्ट का अनुपालन में इलाहाबाद विश्वविद्यालय में स्नातक स्तर की परीक्षा के स्वरूप पर अहम बदलाव करने हैं। सोमवार को परीक्षा समिति की बैठक में चर्चा के बाद फैसला लिया जाएगा, शेड्यूल शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। ये बताया गया परीक्षा नियंत्रक रामेंद्र कुमार सिंह द्वारा। तो आप सबको पूरी बात समझ में आ गया होगा कि अब आपको जो पढ़ाई आप कर रहे हो उस पढ़ाई में क्या करना है कि जो डिस्क्रिप्टिव के साथ साथ छोटी छोटी बातों को पॉइंट करिएगा। अगर ऑब्जेक्टिव हुआ फिर आपको थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत पड़ने वाली है, खास करके उस विशेष, खास करके जो फैक्चुअल नॉलेज है और जो जो आपके बीच बीच में जो कंटेंट होते हैं उन सबको आपको ध्यान ज़्यादा रखना पड़ेगा। तो आशा करते हैं कि आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, जिससे अगला वीडियो आपको इन सब चीज़ों से लगातार मिलती रहे। Thank you, thanks for watching.